हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सब बातचीत करेंगे जैन धर्म भाग दो के बारे में। भाग एक आपको हम प्रोवाइड कर चुके हैं, आज भाग दो आपके सामने है और यहाँ पर हम बड़े ही महत्वपूर्ण सवालों को लेकर बातचीत करेंगे जो आपके हर एग्जाम में कई कई बार पूछे गए हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, आखिरी तक जरूर रहें तभी आपको फायदा मिलेगा। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है कि जैन धर्म के संस्थापक कौन माने जाते हैं या जैन धर्म का प्रथम तीर्थंकर किसे कहा जाता है। तो आप जब इस रूप में बात करते हैं तो आपका नाम जो निकल के आता है वो ऋषभ देव का आता है। किसका आता है? ऋषभ देव का आता है। और ये जैन धर्म के पहले तीर्थंकर माने जाते हैं। हमने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जैन धर्म में टोटल तीर्थंकरों की संख्या कितनी हुई है? चौबीस हुई है, जिनमें से पहला नाम इनका आता है। एक सवाल आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन माने जाते हैं? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर के रूप में आप किसका नाम लेते हो, ये आपको कमेंट करना है। अगर हो सकता है तो प्रयास करिए। चलिए अगला सवाल है, कल्पसूत्र का लेखक कौन था? कल्पसूत्र का लेखक किसको माना जाता है? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसका उत्तर होगा भद्रबाहु। क्या आंसर होगा इसका? ये भद्रबाहु होगा और ये आपको याद भी रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है। बहुत ज्यादा बढ़िया सवाल है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कितने वर्षों की तपस्या के बाद महावीर स्वामी जिन कहलाए? कितने वर्षों की कठोर तपस्या करते हैं जिसके बाद महावीर स्वामी जिन कहलाए? तो ध्यान में रखिएगा, बारह वर्षों की कठोर तपस्या के बाद महावीर स्वामी जिन कहलाए। अब आपको दो सवाल करने हैं कमेंट बॉक्स में और सभी को करना है, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। महावीर स्वामी ने कितने वर्ष की अवस्था में घर छोड़ा था और दूसरा कितने वर्ष की अवस्था में इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। दोनों के उत्तर आपको लिखने हैं और कमेंट में लिखना है, चैट बॉक्स में नहीं, कमेंट में, तो सभी को बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, किस जैन तीर्थंकर को कला में सर्पकला से युक्त प्रस्तुत किया जाता है? बताओ भाई, किस जैन तीर्थंकर को लेकर सर्पकला की कहानी है? तो ध्यान में रखेंगे पार्श्वनाथ, जो कि आपके बड़े ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। तो पार्श्वनाथ का नाम आपको याद में रखना है, ये सर्पकला से युक्त प्रस्तुत माने जाते हैं। ठीक है भाई, ये भी आपके जैन धर्म से संबंधित हैं। आइए आगे बढ़ेंगे तो महावीर की मृत्यु के बाद जैन धर्म का मुखिया किसे कहा जाता है? तो महावीर की मृत्यु के बाद जैन धर्म का मुखिया सुधर्मा को कहा जाता है। किसको? सुधर्मा को कहा जाता है। अगले सवाल की बात करेंगे तो यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, महावीर के पूर्व जैन धर्म को आप किस नाम से जानते थे? अच्छा सवाल है, ध्यान से करिएगा।
महावीर के पूर्व जैन धर्म को किस नाम से जानते थे? तो ये आपका निर्ग्रंथ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निर्ग्रंथ हो जाएगा। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए और जानकारी भी होना चाहिए आपके पास। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेईसवें जैन तीर्थंकर किससे संबंधित थे? तेईसवें जैन तीर्थंकर को लेकर अगर हम बात करेंगे तो ये किससे संबंधित थे, आपको ये बताना है। ये आपके बनारस से। किससे बेटा? ये आपके बनारस से संबंधित है और ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद भी रखें। ठीक है भाई। अच्छा, एक सवाल आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि मंदिरों और घाटों की नगरी किसे कहा जाता है? मंदिरों और घाटों की नगरी आप किसे कहते हैं, ये आपको कमेंट में बताना है। ठीक है भाई। चलिए अगला सवाल है आपके कि बाईसवें तीर्थंकर कौन माने जाते हैं? बाईसवें तीर्थंकर के रूप में आप किसका नाम लेते हो? तो याद रखिएगा, आपके बाईसवें तीर्थंकर के रूप में आप अरिष्ट नेमी का नाम याद रखते हो। ठीक है, किसका नाम? अरिष्ट नेमी का नाम आप याद रखते हो। ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। महावीर के देहांत के बाद कौन जैन धर्म का आध्यात्मिक नेता बनता है? महावीर की मृत्यु के बाद या महावीर के देहांत के बाद कौन है जो जैन धर्म का आध्यात्मिक नेता बनता है? तो नाम आपको मालूम होना चाहिए, सुधर्मन। ये क्या बनते हैं? ये आध्यात्मिक नेता बनते हैं और इनका नाम आपके दिमाग में सेट होना चाहिए, भूलेंगे नहीं आप लोग। चलिए, कुंडल ग्राम जहां महावीर का जन्म हुआ था, इसका आधुनिक नाम क्या है? तो इसका आधुनिक नाम आपसे पूछा गया है, इसका आधुनिक नाम है वासुकुंड। क्या नाम है भाई? वासुकुंड। याद रखिएगा, बिल्कुल भूलिएगा नहीं, ये बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था या महावीर के पहले अनुयायी कौन बने? उत्तर हो जाएगा जमाली। क्या होगा? जमाली। तो ये आपको याद रखना है, आप इसको बिल्कुल ना भूलें। अगला सवाल है, प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल है वे हैं। प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल है, ये किस धर्म से संबंधित माना जाएगा, ये कौन है? तो ये जैन से संबंधित है। ठीक है भाई, तो ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये भी आपकी परीक्षा में कई बार पूछा गया है, याद जरूर रखें। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर कि कूर्चक एक संप्रदाय था जो किस धर्म से संबंधित था। चूंकि हम जैन धर्म की बात कर रहे हैं तो हमारा उत्तर भी यहाँ पर क्या होगा, जैन धर्म से संबंधित होगा। और कूर्चक एक संप्रदाय था किसका? जैन धर्म का। ठीक है भाई, भूलिएगा नहीं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला सवाल है, गुप्तकाल में श्वेतांबर संप्रदाय का केंद्र था।
गुप्त काल में श्वेतांबर संप्रदाय का केंद्र था तो ये आपका उत्तर हो जाएगा मथुरा और वल्लभी। चलिए कुछ सवाल आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देने हैं। पहला, गुप्त काल में कौन सा राजा है जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है? और दूसरा, गुप्त काल में कौन सा राजा है जिसको विक्रमादित्य की उपाधि दी गई है? ये दोनों ही आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। ठीक है भाई? तो आप सभी लोग प्रयास करिए कि कमेंट बॉक्स में आप इनके जवाब दे पाएँ। ठीक है भाई? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, पार्श्वनाथ की शिक्षाएँ संग्रहित रूप से जानी जाती हैं। पार्श्वनाथ की शिक्षाएँ संग्रहित रूप से जानी जाती हैं, तो आपको ध्यान में रखना है किस रूप में, चातुर्याम नाम से। ठीक है, ये आपको याद रखना है, इसे आप बिल्कुल भूलिए नहीं, ये भी आपके लिए जरूरी है। आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल है, जैन धर्म में संलेखना से क्या मतलब होता है? ये एक जैन धर्म का शब्द है संलेखना, इसका तात्पर्य आपको बताना है क्या होता है। इसका मतलब होता है उपवास के दौरान अपने प्राण का त्याग कर देना। इस विधि में होता क्या है, ये संबंधित है जैन धर्म से, और इसमें जब व्यक्ति अपने मृत्यु के समय को निकट जानता है तो उपवास रखना स्टार्ट कर देता है और अपने अंतिम समय में बिल्कुल वो उपवास रख के ही अपने देह का त्याग करता है या शरीर का परित्याग कर देता है। इसे संलेखना प्रथा कहा जाता है। आइए, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य किसे माना जाता है? भगवान महावीर के पहले शिष्य के रूप में जमाली का नाम आप लेते हो। किसका लेते हो? जमाली का नाम आप लेते हो। ठीक है भाई, एक सवाल आपको बताना है, महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? ये आपको कमेंट बॉक्स में करना है, महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल आपके लिए है, सत्य के अनेकांत का सिद्धांत किसका विशिष्ट लक्षण माना जाता है? सत्य के अनेकांत का सिद्धांत जैन धर्म का एक विशिष्ट लक्षण माना जाता है। तो ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा और आप इसे भूलिएगा नहीं। अगला सवाल है, महावीर की माता कौन थी? तो महावीर की माता का नाम आपको बताना है। इनकी माता का नाम था त्रिशला। क्या नाम था? इनकी माता का नाम था त्रिशला। आप इसे याद रखेंगे और कमेंट बॉक्स में आपको लिख देना है महावीर स्वामी के पिता का नाम क्या था। ठीक है भाई, ये आप कमेंट बॉक्स में लिख दो। माता का नाम तो लिखा ही है, तो पिता का नाम क्यों छोड़ोगे, इसको भी लिख दो, मैंने आपको बताया भी था। ठीक है, अगला सवाल है, कुंडलपुर जन्म स्थान है किसका? कुंडलपुर किसका जन्म स्थान माना जाता है? तो ये आपका महावीर स्वामी का जन्म स्थान माना जाता है, महावीर स्वामी या भगवान महावीर। ये भी आपको याद रखना है, इसको भी आप नहीं भूलोगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, जैन धर्म में इंद्रिय जनित ज्ञान को क्या कहा जाता है? जैन धर्म में इंद्रिय जनित ज्ञान को आप मत ज्ञान कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? आप मत ज्ञान कहते हैं। और ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। अगला सवाल है, स्यादवाद सिद्धांत है, तो ये आपका सिद्धांत जो है वो किसका है? ये आपका जैन धर्म का है। आप इसे बिल्कुल ना भूलें, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला सवाल है, महावीर जैन की मृत्यु किस नगर में हुई थी? महावीर जैन की मृत्यु को लेकर सवाल अगर पूछेगा तो ये पावापुरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? ये आपका पावापुरी हो जाएगा, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अच्छा, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है कि पावापुरी किस स्थान पर है, किस राज्य में है, यह आपको कमेंट करके बता देना है सभी को, कोशिश करिए, है ना। अगला सवाल है, कौन से स्थल पार्श्वनाथ से संबद्ध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? कौन सा स्थल है जो पार्श्वनाथ से संबद्ध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? तो याद में रखिएगा सम्मेद शिखर। क्या याद रखना है आपको? सम्मेद शिखर। ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको याद भी रखना है। ठीक है भाई, ऐसी चीजें आप याद रखोगे तो आपका फायदा है, आप भूलो ना, क्योंकि आपके एग्जाम में बार बार आता है। आइए आगे बढ़ते हैं। महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो महावीर का जन्म आपका जांत्रिक, ये आपको मालूम होगा, क्षत्रिय गोत्र में हुआ था। अच्छा, इस तरीके से हमने 25 25 50 सवाल कर लिए हैं, 25 प्लस 25। अगर इसके पहले के 25 आपने नहीं देखे हैं तो वो आपको कमेंट बॉक्स में, सॉरी उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप उसे भी देख पाएंगे। तो हमने आज इस टॉपिक से कितने सवाल किए हैं? 50 सवाल किए हैं, और ये सब आपके परीक्षा में कई कई बार पूछे गए हैं, है ना भाई। कोई गलती ना करें, भूले ना। चलिए कुछ और विषय पे बात कर लिया जाए। तो अगर आप इन सब चीजों को डिटेल में करना चाहते हैं तो आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इसके फायदे क्या हैं? देखिए, अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो वहां पर आपको प्लस लेने का अवसर मिलता है। प्लस लेने के लिए आपको मेरा कोड यूज करना है Deepak Singh Y T ten, और आप प्लस ज्वाइन कर पाएंगे। वहां पर आप इन सब विषय को डिटेल में पढ़ सकते हैं। दूसरा, अगर आप हमारी फ्री क्लास करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अनलॉक कोड होगा Deepak Singh Y T ten. इसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना है और ये रेगुलर एट पी एम पे क्लास होती है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा 7 जुलाई का बैच चल रहा था, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप बाद में देख रहे हैं तो आप इसकी रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। ठीक है भाई, ये हमारा संकल्प बैच है, इसमें भी हम डिटेल में चीजें करा रहे हैं, तो आप चाहें तो इन सब चीजों को ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरी बड़ी बात, अगर आपको प्लस लेना है तो उसके लिए जो चार्ज है वो बहुत नॉर्मल है। 24 मंथ का, अर्थात 2 साल का जो प्लस चार्ज है वो छत्तीस सौ रुपये है, यानी कि डेढ़ सौ रुपये महीने पड़ रहा है। और आप अगर एक साल का लेते हैं ये आपको ढाई सौ रुपये मंथ पड़ता है। तो प्रयास करिए, जितना लंबा लेंगे उतना ज़्यादा आपका फायदा है। और अगर आप नए थे और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहता है और बहुत सारे वीडियोस मिलते रहते हैं। मिलेंगे हम फिर किसी अगले वीडियो में कुछ अच्छे टॉपिक को लेकर। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, बाय बाय।